आज हो गए ये बारा माज की तारीक आप देखरें क्रिकेट फड़ाफट का 910 वा एपिसोड और दिनवर की 10 बड़ी IPL ब्रेकिंग न्यूज आज फिर से आपकी स्क्रीन पर परोसेंगे दोस्तों एक महीने से कम का समय बचा है IPL में और 10 में से 6 टीमों ने अपनी नई जर्सी रिलीस कर दी है सारी जर्सी नई वाली भी बताएंगे तो एंट तक वीडियो को देखें दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए अपने हर IPL और क्रिकेट फैन के साथ तो IPL के प्रोमो को लेकर अब जियो सिनेमा और स्टार स्पोर्ट्स के बीच जंग शुरू हो गई है क्योंकि कुछ दिन पहले रोहिश शर्मा हार्दिक पढ़ेया और केल राहूल के साथ स्टार स्पोर्ट्स ने अपना IPL का प्रोमो रिवील लिखिया था रिलीस किया था उसी को टकर देने के लिए महेंद्र सिंग दोनी के साथ जियो सिनेमा ने अपना नया प्रोमो निकाला है स्टार स्पोर्ट्स वाला प्रोमो आपने देखी लिया होगा जियो सिनेमा वाला प्रोमो भी जाकर आप इनके सोशल मीडिया अकांट्स पर देख लेना कॉपी दोनी को Brand Ambassador बनाया है और मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि दोनी स्टार स्पोर्ट्स के प्रोमो का हिस्सा नहीं बनेंगे आपको पता है मैंने तीन दिन पहले बोल दिया था वो जीओ वाले प्रोमो में देखेंगे और वैसे ही हुआ है तो इस ख़बर के लिए एक प्रोमेशन हो गया था फाइनल हो गया जाय रिचर्ट्सन आउट हो गया है मुंबाइ इंडियंस ने इसकी पुस्टी कर दी है कि बुम्रा के बाद दूसरे खिलाडी जाय रिचर्ट्सन बन गये है जो कि IPL का और एशेस का हिस्सा भी नहीं होंगे तो IPL के बाद जो एशेस सीरीज होने वाली ऑस्ट्रेलिया इंगलेंड के वीज उसमें भी रिचर्ट्सन नहीं दिखेंगे यह बहुत बड़ा आघात है बंबई की टीम को कॉल लेगा भाई बुम्रा और रिचर्ट्सन की जगा बंबई कॉमेट बॉक्स में दोनों ही खिला रही है दोनों ही रिप्लेस्मेंट के नाम निक्कर बताईए कोमेट बॉक्स आपके लिए वहीं यूटूब्स में अपनी राय जरूर लेकिना आगे बढ़ते हैं दोस्ते आसे बात करते हैं दिन बर की दीसी बड़ी खबर की तो WPL से RCB के लिए अच्छी खबर निकल करने ही आ रही है क्योंकि एक साथ चार मैचेस हारने के बाद लगभग RCB टूर्नामेंट से बाहर होने की कगार पर खड़ी हुई है दरसल दोस्तों शुरबाती चार मैचेस RCB की वोमेंस टीम हार चुकिये कॉंस्यूकुटिवली और माइन इसा खेल है अनिशित्ताओं का खेल है या हर प्रेडिक्शन फेल है कुछ भी हो सकता है बट अभी की जो गड़ेत है वो तो यही बता रहा है कि RCB लगभग बाहर है बागी आप ज़रूर बताइए कौन जीतेगा WPL इस साल का अपनी फेवरेट टीम का नाम और कारण कॉमे अपनी अपनी टीमों के कैम को जॉइन कर लेंगे आपको एक चीज़ और बता दू कि के कंफर्म कर दिया है कि सुनी लरीन और एंडरे रसल 20 तारिक को भारत आ जाएंगे वेस्ट इंडीस के प्लेयर्स वो पहला देश के खिलाडी बन जाएंगे जो सबसे पहले भारत आने वाले हैं क्योंकि कई सारे कंट्रीज के प्लेयर्स तो बहुत लेट लेट इंडिया आएंगे हां ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स भी बहुत जल्दी जॉइन करने वाले हैं क्योंकि मोशली ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स इस समय भारत में ही है इंडिया उस्ट्रेलिया सीरीज के कारण तो वेस्ट इंडीस के बाद ऑस्ट्रेलियन प्लियर्स भी बहुत क्विकली 22 तारिक को जॉइन कर जाएंगे वह बोल सकते हैं कि 20 तारिक से रियल बिगुल बच जाएगा आई पील का जिसके लिए मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ अगर आप भी हो वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दो आगे बरदें दोस्तों पाची वडी रिपोर्ट की बात करते हैं तो IPL की ओपनिंग सेरेमनी की टिकेट आउट हो चुकी है बुकमा शो और पेटियम इन दोनों ही ब्लेटफोर्म पे जाकर आप IPL की ओपनिंग सेरेमनी की टिकेट खरी सकते हैं एक चीज़ और बता दू कि BCGI के हावाल से confirm हुआ है कि अगर आप opening ceremony की ticket खरीदते हैं तो आपको पहले match की भी ticket मिलेगी, मतलब आप single ticket में दो फाइदे ले सकेंगे, आपको opening ceremony भी देखने को मिलेगी, spirit of the cricket भी देखने को मिलेगा, और जो पहला match हम आपकी, जो वो भी देखन यह को मिलेगा, तो यार जो लोग एहमदाबाद में है, टिकेट जरूर खरीदना क्योंकि यह पहला दून बहुत थेहासिक रहने वाला IPL का, क्या आप भी लेंगे ticket क्या आप भी एहमदाबाद से यह देश की किसी अनकोने से comment box में अपनी राय लिखे, आगे बड़ते हैं IPL will set up the Koli for ODI World Cup, यह जो IPL होगा दो महीने का, यह विराट कोली के ODI World Cup की tone को set करेगा, अगर भारत को अच्छा खेलना है तो विराट कोली को चलना पड़ेगा, लेकिन विराट कोली को जो set up होगा, विराट कोली का जो form हमें देखने को मिलेगा, मतलब विराट चलेंगे य कितना जूट क्या IPL का बहुत बड़ा impact World Cup पर भारत के लिए पढ़ने वाला है, इस पर आप अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, कॉमेंट बॉक्स नीच है यह फिर बोलना हूँ, आगे बर्दे दोसे आसे बात करते हैं दिन बर की साथ पी बड़ी कीजिए, KKR ने अपनी नई जर्सी माय फैब 11 के साथ बनाई है, इनका प्रिंसिपल स्पॉंसर बना है, तो KKR के फैन हो, अगर आप लायक नहीं किया हो, कर दो, RCB के फैन जिन्हों ने नहीं किया हो, वो भी कर दो, आगे बरते है, मुंबई इंडियास ने हलका सा के साथ अपनी जर्सी के कलर और टेक्शर को बदला है, बंबई के फैन लाइक नहीं किया हो, तो कर दो, फटाफट, आगे बरते है, लखनाओ सुपजाइट से फुली अपनी जर्सी कम्प्लीटली बदल ली है, लखनाओ की जर्सी में आपको बता चुका हूँ, डार्क ब् वो दिख भी नीरा है, तो ये दोनों की भी नई जर्सी आए चुकी है, रिपोटेडली सीएसके के फैन्स लाइक कर देना, क्योंकि सीएसके अंचेंज जर्सी के साथ उतर रही है, इतना सा भी बदलाव सीएसके बदलती नहीं है, तो अभी तक ये छेसाट टीमों की दसमे टेस्ट मैच चल रहा है, उस टेस्ट मैच में एक बड़ा रिकॉर्ड अलर्ट हमें रोई शर्मा के आवाले से देखने को मिला, क्योंकि रोई शर्मा छटवे इंडियन मन गए, जिन्होंने 17,000 अंतर राष्ट्रिये रन पूरे किया, बहुत बड़ा अचीम्मेंट भाई, एक लाइक अगर नहीं किया हो, तो करदो बनता है रोई शर्मा के लिए, क्योंकि यार जाहिर है, 17,000 रन इंटरनेशनल क्रिकेट में पूरे कर पाना हर किसी के बस की बात नहीं होती, और अगर कोई खिलाडी कर रहा है, इरिस्पेक्ट उसके बारे में कैसी भी बाते हो रह रहे हो, बट ग्रेट तो ग्रेट ही रहेगा, विराट गोली महेंद सिंगोनी अल्रेडी इस रिकॉर्ट पर पहुच चुक है, तीसरे खिलाडी जो करेंट स्टेट में वो रोई शर्मा बन गाए है, और छटवे इंडियन बन गाए, लाइक तो बनता है, आगे बढ़ते है से आसे बात करते हैं, दिनवर की स्वी बड़ी खबर की, तो चौता टेस्ट मैच ड्रो होने वाला है, दरअसे लरी देस्ट मैच ड्रो की तरफ बढ़ते है, और जो दूसरी इंग है, व हो अभी तक आज चौता दिन चल रह रہा है और अभी तक दूसरी इंग फिनिश होन ली बनाया गया था कि इस पिछ पर इतने रन पड़ जाएं इतने रन पड़ जाएं कि मैच ड्रॉव हो जाएं यह सवाल उठाया जा रहे हैं हलाकि अगर यह मैच ड्रॉव होता है तो भारत दो एक से सीडिय जी जाएगा बाकि इस पर आप भी अपनी राय जरूर लिखिए क कर दीजिए अपना राइपल को रिकेट फैन के साथ और राइपल की तमाम रिपोर्ट न्यूज फैक्स अब्डेट हरो असी तरह से पादर रहने की सब्सक्राइब को बटर नीचे पड़ा बरेट कीजिए बेल आइकन दबाई